नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MP ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर। आज हम फरवरी माह, फरवरी 2021 माह के संपूर्ण current affairs पढ़ेंगे। तो बिना देरी किए चलिए स्टार्ट करते हैं। हाल ही में जिस देश ने हांगकांग के निवासियों को अपने देश में निवास करने और नागरिकता प्रदान करने हेतु एक विशेष प्रकार का वीज़ा शुरू किया है, तो ये ब्रिटेन ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में पश्चिम railway ने जिस राज्य में बाघई बिलीमोरा के बीच 107 साल पुरानी नैरो गेज हेरिटेज ट्रेन सहित तीन ट्रेनों की सेवाओं को स्थायी रूप से स्थगित करने का निर्णय लिया है, तो ये लिया है गुजरात ने। ठीक है, गुजरात ने वाघई बिलीमोरा के बीच 107 साल पुरानी नैरो गेज हेरिटेज ट्रेन सहित तीन ट्रेनों की सेवाओं को स्थायी रूप से स्थगित करने का निर्णय लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विश्व कैंसर दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है चार फरवरी को, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और जिस देश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास युद्ध अभ्यास का सोलहवां संस्करण राजस्थान में आठ फरवरी से शुरू होगा, तो ये होगा अमेरिका के साथ। भारत और अमेरिका के साथ होगा युद्ध अभ्यास और ये सोलहवां संस्करण है। और कहाँ पर होगा? तो ये राजस्थान में आठ फरवरी से शुरू होगा। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा, भारत 2020 लोकतंत्र सूचकांक की विश्व रैंकिंग में दो स्थान फिसलकर किस स्थान पर पहुंच गया है? तो ये पहुंच गया है तिरपनवें स्थान में। मतलब कि जो लोकतंत्र सूचकांक की विश्व रैंकिंग है उसमें हमारा भारत पहले इक्यानवीं पोजीशन पे था, 51, और अब अब जो है वो तिरपनवें स्थान पर पहुंच गया है। कोरोना महामारी के मद्देनज़र जितने देशों से आने वाली उड़ानों पर प्रतिबंध लगा दिया है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बीस। बीस उड़ानों पर प्रतिबंध लगा दिया है, बीस देशों से आने वाली उड़ानों पर प्रतिबंध प्रतिबंध लगा दिया है किसने? सऊदी अरब ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय मुक्केबाजी महासंघ, जिसे आप बी एफ आई के नाम से जानते हैं, के चुनावों में जिसे फिर से अध्यक्ष चुना गया है, तो इनका नाम है अजय सिंह। अजय को बी एफ आई का नया अध्यक्ष चुना गया है, ये दोबारा दोबारा बने हैं। फिर फेसबुक इंक ने किसको अपना पहला मुख्य अनुपालन अधिकारी नियुक्त किया है? तो इनका नाम है हेनरी मोनिज। हेनरी मोनिज को फेसबुक इंक ने अपना पहला मुख्य अनुपालन अधिकारी नियुक्त किया है। फिर है हमारा चौरा चौरी शताब्दी समारोह, चौरा चौरी शताब्दी समारोह का उद्घाटन किसने किया? तो ये किया था अपने देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने।
उसके साथ परमाणु हथियार नियंत्रण संधि न्यू स्टार्ट कितने साल के लिए बढ़ा दी है? तो ये बढ़ा दी गई है पाँच साल के लिए। रूस और अमेरिका के बीच परमाणु हथियार नियंत्रण संधि, जिसका नाम है न्यू स्टार्ट, इसको पाँच साल के लिए बढ़ा दिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा वह देश हाल ही में जिसने परमाणु क्षमता से लैस सतह से सतह मार करने वाली बैलिस्टिक मिसाइल गजनबी का सफल परीक्षण किया है। तो नाम से ही समझ में आता है गजनबी पाकिस्तान ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुत्व दिवस यानी कि इंटरनेशनल ह्यूमन फ्रेटर्निटी डे किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है चार फरवरी को। और अभी अपन ने देखा था चार फरवरी को ही कैंसर डे के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, तो याद रखिएगा इंटरनेशनल ह्यूमन फ्रेटर्निटी डे और कैंसर डे दोनों मनाए जाते हैं चार फरवरी को। की payment service company PayPal Holdings ने कहा है कि वह भारत में घरेलू भुगतान कारोबार को किस तारीख से बंद कर देगी? तो ये करेगी एक अप्रैल से। जो अमेरिकी payment service company PayPal Holdings है, ये भारत में घरेलू भुगतान के कारोबार को एक अप्रैल से बंद कर देगी, एक अप्रैल 2021 से। ठीक है, में द्विमासिक मौद्रिक नीति समीक्षा में एक अप्रैल से शुरू अगले वित्त वर्ष के लिए जीडीपी यानी कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, सकल घरेलू घरेलू उत्पाद वृद्धि दर जितने प्रतिशत रहने का अनुमान रखा है, तो आरबीआई ने रखा है दस दशमलव पाँच यानी कि साढ़े दस प्रतिशत। नेक्स्ट है हमारा हाल ही में किसे वायुसेना मुख्यालय में महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो जीएस बेदी को। जीएस बेदी को वायुसेना मुख्यालय में महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रांड मूल्यांकन के बारे में बताने वाली कंपनी डफ एंड फेल्प्स की ओर से जारी ताज़ा रैंकिंग में किसको भारत के सबसे बड़े सेलिब्रिटी की लिस्ट में प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो इनका नाम है विराट कोहली, जो कि team India cricket India team India के कप्तान हैं। क्रिकेट से संबंध है विराट कोहली का। ठीक है, तो इनको सबसे बड़े सेलिब्रिटी की लिस्ट में प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। और ये किसने रैंकिंग जारी की है? तो कंपनी है डफ एंड फेल्प्स। में किस प्रसिद्ध इतिहासकार का इक्यासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? तो इनका नाम है द्विजेंद्र नारायण झा। द्विजेंद्र नारायण झा का इक्यासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। और ये किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो ये इतिहासकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस मन, किस मंत्रालय ने हाल ही में गोवर्धन योजना पर एक एकीकृत पोर्टल की शुरुआत की है? तो ये की है जल शक्ति मंत्रालय ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आरबीआई ने 5 फरवरी 2021 को मौद्रिक नीति समिति एमपीसी की द्विमासिक मासिक बैठक में रेपो रेट कितने प्रतिशत पर बरकरार रखा है? तो रेपो रेट आरबीआई ने चार प्रतिशत रखने रखने का फैसला किया है, चार प्रतिशत। अमेजन के फाउंडर जेफ बेसोज ने सीईओ पद छोड़ने का घोषणा किया है, उनकी जगह किसको सीईओ की जिम्मेदारी दी जाएगी? तो ये ये दी जाएगी एंडी जेसी को। जेफ बेजोस को अमेजन के, जो कि अमेजन के फाउंडर हैं, इन्होंने सीईओ पद छोड़ने की घोषणा की है, अब इनका इनका स्थान लेंगे एंडी जेसी। नेक्स्ट हम हमारा वर्ल्ड वेटलैंड डे, तो ये सभी को पता होगा वर्ल्ड वेटलैंड डे जो रामसर भूमि होती हैं इनके लिए दिवस कब मनाया जाता है, यानी कि विश्व आर्द्र भूमि दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है दो फरवरी को। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने हर घर पानी हर घर सफाई मिशन लॉन्च किया है? तो ये किया है पंजाब ने। पंजाब के मुख्यमंत्री अमरिंदर अमरिंदर सिंह ने हर घर पानी हर घर सफाई मिशन लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय मूल की किसको अम, अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा का कार्यवाहक प्रमुख नियुक्त किया गया है? तो इनका नाम है भव्या लाल, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, भव्या लाल हैं जिनको अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा, नासा का मतलब होता है national national aeronautics space agency, जो कि अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी है, इसका प्रमुख नियुक्त किया, कार्यवाहक प्रमुख नियुक्त किया गया है। तो नाम है भव्या लाल, जो कि भारतीय मूल की है। ठीक है, दिवस कब मनाया जाता है? तो ये जनवरी के अंतिम रविवार को मनाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा, आयुष्मान भारत के नए मुख्य कार्यकारी सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इनका नाम है आर एस शर्मा। आयुष्मान भारत के नए मुख्य कार्यकारी सीईओ कौन होंगे? आर एस शर्मा होंगे। फिर है हमारा, हाल ही में किस भारतीय तेज गेंदबाज ने सभी क्रिकेट फॉर्मेट से संन्यास ले लिया है? तो इनका नाम है अशोक डिंडा। और हाल ही में आपने देखा होगा कि जो लसिथ मलिंगा हैं उन्होंने भी आईपीएल से संन्यास ले लिया, अब वो आईपीएल नहीं खेलेंगे, मतलब सभी फॉर्मेट से उन्होंने संन्यास ले लिया है। ये अशोक डिंडा हमारे भारतीय तेज गेंदबाज हैं और इन्होंने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास ले लिया है। फिर है, हाल ही में जिसने भारत की सबसे कम उम्र की महिला पायलट बनकर एक नया कीर्तिमान स्थापित कर दिया है, तो इनका नाम है आयशा अजीज। ठीक है, आयशा अजीज ने महिला पायलट बनकर भारत की सबसे कम उम्र की महिला पायलट बनकर कीर्तिमान स्थापित कर दिया है। इनका नाम याद रखिएगा, आयशा अजीज।
नेक्स्ट है, ऑक्सफोर्ड लैंग्वेजेस ने किस शब्द को 2020 का हिंदी भाषा का शब्द घोषित किया है? तो ये है आत्मनिर्भरता। आत्मनिर्भरता शब्द को ऑक्सफोर्ड लैंग्वेज ने 2020 का हिंदी भाषा का शब्द घोषित किया है। ठीक है, छः सौ उन्यासी मेगावाट क्षमता की लोअर अरुण पनबिजली परियोजना का ठेका भारत के सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड को देने का निर्णय लिया है, तो वो है नेपाल। नेपाल ने अरुण पनबिजली लोअर अरुण पनबिजली परियोजना का ठेका भारत के सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड को देने का निर्णय लिया है। इसकी क्षमता कितनी है? तो छः सौ उन्यासी मेगावाट है, इंपॉर्टेंट है। बोर्ड बीसीसीआई ने एक बड़ा फैसला करते हुए इस साल जिस ट्रॉफी को नहीं कराने का फैसला किया है तो वो है रणजी ट्रॉफी। जो रणजी ट्रॉफी है ये भारत ए के खिलाड़ी खेलते थे, ठीक है, भारत ए की जो टीम थी हमारी उसके खिलाड़ी खेला करते थे रणजी ट्रॉफी, तो ये इस साल नहीं होगी। फिर है हमारा वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बजट 2021-22 में कृषि क्षेत्र के लिए ऋण को बढ़ाकर जितने लाख करोड़ रुपए करने का लक्ष्य रखा है तो वो है साढ़े सोलह लाख करोड़, यानी कि 16.5 लाख करोड़ रुपए। नेक्स्ट है हमारा, जिस सरकार ने बताया है कि कंटेनमेंट जोन के साथ के बाहर 8 फरवरी से 50 परसेंट तक दर्शक क्षमता के साथ सिनेमा हॉल, थिएटर और मल्टीप्लेक्स दोबारा खुलेंगे, वो है राजस्थान। राजस्थान सरकार ने बताया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सीएसके के कप्तान एम एस धोनी आईपीएल में कितने करोड़ रुपए कमाने वाले पहले क्रिकेटर बन गए हैं? तो जो एम एस धोनी हैं, जो कि सीएसके के कप्तान हैं और टीम इंडिया के पूर्व कप्तान हैं, ये 150 करोड़ रुपए कमाने वाले पहले क्रिकेटर बन गए हैं आईपीएल में, ठीक है। एजेंसी नासा ने हाल ही में जिस भारतीय अमेरिकी महिला को कार्यकारी प्रमुख नियुक्त किया है, तो ये रिपीटेड क्वेश्चन है, इनका नाम है भव्या लाल। सरकार ने बीमा में एफडीआई की सीमा को उनचास प्रतिशत से बढ़ाकर कितने प्रतिशत कर दिया है? तो ये किया है चौहत्तर प्रतिशत, सेवेंटी फोर परसेंट कर दिया है उनचास परसेंट से बढ़ाकर। सेना ने तख्ता पलट कर एक साल के लिए देश में इमरजेंसी घोषित कर दी है, तो ये है म्यांमार। म्यांमार की सेना ने तख्ता पलटकर एक साल के लिए देश में इमरजेंसी घोषित कर दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने जिस राज्य में स्थित शिवम सहकारी बैंक के पास पर्याप्त पूंजी न होने के कारण उसका लाइसेंस रद्द कर दिया है, तो ये है महाराष्ट्र।
महाराष्ट्र का बैंक है शिवम सहकारी बैंक, इसके पास पर्याप्त पूंजी न होने के कारण आरबीआई ने reserve reserve bank of India ने लाइसेंस रद्द कर दिया है इस बैंक का। ठीक है, तो ये महाराष्ट्र का बैंक है। क्रिकेट परिषद एसीसी का अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है जय शाह को। जय शाह को चुना गया है एशियाई क्रिकेट परिषद एसीसी का अध्यक्ष। जय शाह कौन है? तो ये अमित शाह के पुत्र हैं। नेक्स्ट है, भारत की वित्त मंत्री ने इस साल के आम बजट के लिए जो ऐप लॉन्च किया है तो वो किया है केंद्रीय बजट मोबाइल ऐप। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने आम बजट के लिए ऐप लॉन्च किया है, इसका नाम है केंद्रीय बजट मोबाइल ऐप। और आपको ये भी पता होगा कि जो इस साल का बजट था वो सॉफ्ट कॉपी में प्रस्तुत किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के आम बजट 2021-22 के लिए लॉन्च किए गए ऐप में कुल कितने केंद्रीय बजट दस्तावेजों को शामिल किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा चौदह केंद्रीय बजट दस्तावेज। चौदह केंद्रीय बजट दस्तावेज को शामिल किया गया है किसमें? तो अभी आपने पढ़ा था ऐप का नाम जो था केंद्रीय बजट मोबाइल ऐप। ठीक है, केंद्रीय बजट मोबाइल ऐप था, उसमें चौदह केंद्रीय बजट दस्तावेजों को शामिल किया गया है। नेक्स्ट हमारा भारत का केंद्रीय बजट 2021-22 पहली बार किस रूप में पेश किया गया है? तो बजट की सॉफ्ट कॉपी में मैं आपको ऊपर बता चुका था इसको। फिर है हमारा केंद्रीय बजट 2021-22 में डबल टैक्स सिस्टम से इन लोगों को छूट दी जा रही है। तो किसको दे दी जा रही है? अप्रवासी भारतीय, जो नॉन रेसिडेंशियल इंडिया यानी कि एनआरआई हैं, इनको डबल टैक्स सिस्टम से छूट दी जा रही है। निर्मला सीतारमण के मुताबिक सीनियर सिटीजन के लिए स्पेशल ऐलान में कितने साल से अधिक आयु वाले लोगों को अब आईटीआर नहीं भरना होगा? तो 75 साल से अधिक आयु वाले लोगों को आईटीआर नहीं भरना होगा। नेक्स्ट है, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने केंद्रीय बजट 2021-22 में भारत में कहाँ पर यूनिवर्सिटी बनाने का ऐलान किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लेह में। ठीक है, लेह में यूनिवर्सिटी बनाने का ऐलान किया है। टीओ की एक रिपोर्ट में यह कहा गया है कि कोविड नाइन्टीन संकट में ने जितनी प्रत्यक्ष पर्यटन नौकरियों को खतरे में डाल दिया है, तो ये है 100 से 120 मिलियन प्रत्यक्ष पर्यटन नौकरियाँ। 100 से 120 मिलियन प्रत्यक्ष नौकरियों को खतरे में डाल दिया है। ये रिपोर्ट है किसकी? तो United Nation World Tourism Organization की। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोवोवैक्स के अनुसार कोविड नाइन्टीन वैक्सीन कोवोवैक्स किस के यूनाइटेड किंगडम में अपने चरण तीन के नैदानिक परीक्षण में कितने प्रतिशत प्रभावकारिता दिखाई है? तो ये दिखाई गई है 89.3 परसेंट, नवासी दशमलव तीन प्रतिशत प्रभावकारिता दिखाई गई है कोवोवैक्स। वैक्सीन का नाम क्या है? कोवोवैक्स, ठीक है। सरकार ने यह घोषणा की है कि उसने भारत के सतलुज जल विद्युत निगम को जितने मेगावाट की लोअर अरुण हाइड्रो परियोजना के निर्माण का ठेका दिया है, तो छः सौ उन्यासी मेगावाट पढ़ चुके हैं, 679 मेगावाट। फिर है हमारा संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन की एक नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय यात्रा में गिरावट से निर्यात राजस्व में जितने अमेरिकी डॉलर का अनुमानित नुकसान हुआ है, तो ये हुआ है 1.3 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर का। और इसी से संबंधित क्वेश्चन था कि 120 से 100 से 120 मिलियन प्रत्यक्ष रोजगार प्रभावित हुए हैं। ये रिपोर्ट थी किसकी? संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन की, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, हाल ही में जिस किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री विज्ञान प्रतिभा परीक्षा को मंजूरी दे दी है? तो ये दिल्ली, दिल्ली राज्य सरकार ने, जहाँ के सीएम है अरविंद केजरीवाल, इन्होंने मुख्यमंत्री विज्ञान प्रतिभा परीक्षा को मंजूरी दे दी है। अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने किस राज्य के चमोली जिले में ग्लेशियर के फटने की घटना की पहली तस्वीरें जारी की हैं? तो ये किया है उत्तराखंड में। और हाल ही में आपने देखा भी था किस तरह से ये हुआ था, है ना, बहुत ही जान माल का नुकसान हुआ था। नेक्स्ट है, भारतीय तेज गेंदबाज ईशांत शर्मा हाल ही में टेस्ट क्रिकेट में जितने विकेट लेने वाले देश के छठे भारतीय और तीसरे तेज गेंदबाज बन गए हैं? तो ये हैं 300 विकेट। जो ईशांत शर्मा तेज गेंदबाज हैं, तो ये तीसरे तेजबाज तेज गेंदबाज हैं जिन्होंने 300 विकेट लिए हैं। और भारतीय की बात करोगे तो छठवें भारतीय हैं, ठीक है, मतलब कि तेज गेंदबाज और मीडियम स्लो गेंदबाजों में मिला करके छठवां है और तेज गेंदबाजों में तीसरा छठ तीसरा स्थान है, ठीक है। यूएसओ को दक्षिण चीन सागर में पार्सल द्वीप समूह पार्सल आइसलैंड के पास उसके एक युद्धपोत की मौजूदगी पर चेतावनी दी है, तो ये दिया है चाइना ने, ठीक है। चाइना ने यूएसए को दक्षिण चीन सागर में पार्सल द्वीप समूह के पास उसके एक युद्धपोत की मौजूदगी पर चेतावनी दी है। फिर है, भारत की जिस जिस स्टार एथलीट को असम के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने डीएसपी नियुक्त करने का फैसला किया है, तो ये किया गया है हिमा दास को। हिमा दास जो कि स्टार एथलीट हैं, असम के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने इनको डीएसपी नियुक्त करने का फैसला किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय महिला वैज्ञानिक दिवस international day of womens and girls in science किस दिन मनाया जाता है? तो 11 फरवरी को।
बेंगलोर यानी कि आरसीबी टीम ने आईपीएल के आगामी सत्र के लिए किस पूर्व भारतीय बल्लेबाज को बैटिंग सलाहकार नियुक्त किया है? तो इनका नाम है संजय बांगड़। संजय बांगड़ हैं जिनको आरसीबी के लिए बैटिंग सलाहकार नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह देश जिसने संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में फिर से शामिल होने का निर्णय लिया है। तो रा, मान, संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में अमेरिका ने शामिल होने का निर्णय लिया है। तो जितने भी ट्रंप ने छोड़े थे, ठीक है, संगठन को छोड़ा था, अब उनको ज्वाइन कर रहे हैं कौन? जो बिडेन, जो कि नए राष्ट्रपति हैं, कहाँ के? अमेरिका के। नेक्स्ट है हमारा, अमेरिका ने म्यांमार सरकार को दी जाने वाली कितने अरब डॉलर की सहायता राशि रोक देने की घोषणा की है? तो एक अरब डॉलर, ठीक है, एक अरब डॉलर की सहायता राशि देने की जो देता था उसमें रोक लगा दी है किसने? अमेरिका ने। किस दिन मनाया जाता है? तो 11 फरवरी को। और अभी आपने देखा था वुमेन्स साइंस डे, ये भी 11 फरवरी को मनाया जाता है। किस देश ने कहा कि उसका अंतरिक्ष यान तियानवेन फर्स्ट मंगल की कक्षा में प्रवेश कर गया है? तो ये कहा है चीन ने। तियानवेन याद रखना, तियानवेन फर्स्ट जो कि मंगल की कक्षा में प्रवेश कर गया है, ऐसा कहा है चाइना ने। फिर है न्यू डेवलपमेंट बैंक एनडीबी ने NIIF fund of funds FOF में कितने मिलियन डॉलर का निवेश करने की घोषणा की है? तो एनडीबी ने एनआईआईएफ में 100 मिलियन डॉलर निवेश करने की घोषणा की है। के वन विभाग ने मोनाल पक्षी की कलगी को टोपी पर लगाकर पहनने पर रोक लगा दी है। तो ऐसा किया है हिमाचल प्रदेश की सरकार ने। मोनाल पक्षी की कलगी को टोपी पर लगाना लगाना अब प्रतिबंधित हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय कुश्ती महासंघ डब्ल्यूएफआई ने हाल ही में जिन दो पहलवानों को वार्षिक अनुबंध से बाहर कर दिया है, तो इनका नाम है सुशील कुमार और साक्षी मलिक। साक्षी मलिक मलिक और सुशील कुमार को भारतीय कुश्ती महासंघ ने पहलवानों को वार्षिक अनुबंध से बाहर कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस पार्टी ने राज्यसभा में गुलाम नबी आज़ाद की जगह किस नेता को पार्टी नेता बनाने के लिए आवेदन किया है? तो इनका नाम है मल्लिकार्जुन खड़गे। यानी जो राज्यसभा में विपक्ष के नेता थे वो गुलाम नबी आज़ाद थे, अब इनकी जगह लेने के लिए आवेदन किया गया है। तो इनका नाम है, कांग्रेस पार्टी ने आवेदन किया मल्लिकार्जुन खड़गे के लिए। नेक्स्ट है, कर्नाटक का इकतीसवां जिला जो बना है उसका नाम है विजयनगर। विजयनगर साम्राज्य भी कर्नाटक में था, प्राचीन जो विजयनगर साम्राज्य था। तो कर्नाटक का इकतीसवां जिला बना है कौन? विजयनगर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Formula One world champion Lewis Hamilton ने मर्सिडीज के साथ कितने साल का करार किया है? तो Formula One world Formula Formula One world champion Lewis Hamilton ने मर्सिडीज के साथ एक साल का करार किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्वजनिक क्षेत्र की किस कंपनी ने हाल ही में लद्दाख में देश की पहली भूतापीय क्षेत्र विकास परियोजना को क्रियान्वित करने की घोषणा की है? तो इसका नाम है ONGC, oil and natural gas corporation. Next है, जिस किस भारतीय बल्लेबाज को जनवरी 2021 में उनके शानदार प्रदर्शन के लिए ICC men's player of the month award से सम्मानित किया गया है? तो इनका नाम है ऋषभ पंत। के जिस संस्थापक और थिएटर निर्देशक का हाल ही में निधन हो गया है, इनका नाम है बंसी कौल। फिल्म अभिनेता का अट्ठावन साल की उम्र में निधन हो गया, तो इनका नाम है राजीव कपूर। राजीव कपूर का अंठावन साल की उम्र में निधन हो गया है। ये एक फिल्म अभिनेता थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व सलामी बल्लेबाज वसीम जाफर ने किस क्रिकेट टीम के कोच के पद से इस्तीफा दे दिया है? तो Uttarakhand cricket team. Uttarakhand cricket team के कोच थे कौन? वसीम जाफर, और इन्होंने इस्तीफा दे दिया है। वर्ल्ड पल, पल्सेस डे किस दिन मनाया जाता है? तो 10 फरवरी को मनाया जाता है, विश्व दलहन दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस ऑस्ट्रेलियाई ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी को तीसरी बार एलन बॉर्डर मेडल से सम्मानित किया गया है? तो इनका नाम है स्टीव स्मिथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय मत्स्य पालन मंत्री गिरिराज सिंह ने गोवा को मत्स्य पालन का केंद्र बनाने हेतु कितने करोड़ रुपए के निवेश की घोषणा दी है? की है तो यह की है 400 करोड़ रुपए। केंद्रीय मत्स्य पालन मंत्री हैं गिरिराज सिंह, इन्होंने गोवा को मत्स्य पालन का केंद्र बनाने के लिए 400 करोड़ रुपए के निवेश की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह राज्य सरकार जिसने जमीन की धोखाधड़ी रोकने के लिए हर जमीन का 16 अंक का यूनिक आईडी नंबर जारी करने का फैसला किया है, तो यह है उत्तर प्रदेश। भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने कोविड महामारी के प्रभाव के कारण वास्तविक सकल घरेलू उत्पाद वृद्धि दर 2021-22 में कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? रिपीटेड क्वेश्चन है, साढ़े दस परसेंट यानी कि टेन पॉइंट फाइव परसेंट। सरकार ने अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी के उपश्रेणीकरण पर रिपोर्ट प्रस्तुत करने हेतु रोहिणी आयोग के कार्यकाल को कितने तारीख तक बढ़ा दिया है? तो ये बढ़ा दिया है इकतीस जुलाई 2021। महिला वन अधिकारी सस्मिता लेंका को संयुक्त राष्ट्र के एशिया पर्यावरण प्रवर्तन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो ये हैं ओडिशा की, ओडिशा की हैं महिला वन अधिकारी सस्मिता लेंका, जिसको संयुक्त राष्ट्र के एशिया पर्यावरण प्रवर्तन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पूर्व अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाज एवं एशियाई खेलों के पूर्व रजत पदक विजेता का नवासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो कैप्टन हरि सिंह थापा। अर्थशास्त्री नागोजी नगोजी ओकोंजो इवेला को जिस संस्था के अगले महानिदेशक के रूप में चुना गया है, तो ये हैं विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ के महानिदेशक के रूप में चुना गया है नगोजी ओकोंजो को। नागोजी ओकोंजो इवेला हैं, ये डब्ल्यू टी ओ के नए महानिदेशक होंगे। कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो नाइजीरिया से, नाइजीरिया के अर्थशास्त्री हैं। ने आगामी वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के लिए कितने करोड़ रुपए का आवंटन किया है? तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के लिए 16,000 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। फिर है हमारा ब्लूमबर्ग की तरफ से जारी ताज़ा रिपोर्ट के अनुसार इनोवेशन इंडेक्स 2021 की लिस्ट में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो ब्लूमबर्ग की तरफ से जारी ताज़ा रिपोर्ट के अनुसार इनोवेशन इंडेक्स 2021 में भारत को प्राप्त हुआ है 50वां स्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, केंद्र सरकार की तरफ से जिस राज्य में 18 महीने बाद 4G सेवा को बहाल कर दिया गया है, तो ये किया गया है जम्मू कश्मीर की कस, कश्मीर के लिए। जम्मू कश्मीर में 18 महीने के बाद केंद्र सरकार की तरफ से 4G सेवा को बहाल कर दिया गया है, मतलब कि चालू कर दिया गया है। फिर है हमारा, जिस देश ने प्रदूषण फैलाने वाले उद्योगों के उत्सर्जन पर नज़र रखने हेतु एक नया प्लेटफॉर्म स्थापित करने की घोषणा की है, तो ये किया गया है चाइना। चाइना ने किया है प्रदूषण फैलाने वाले उद्योगों के उत्सर्जन पर नज़र रखने हेतु एक नए प्लेटफॉर्म स्थापित करने की घोषणा की है। किसने? चाइना ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में पश्चिम बंगाल के हल्दिया में कितने करोड़ रुपए की चार बुनियादी ढांचा परियोजनाओं को राष्ट्र को समर्पित किया है? तो सैंतालीस सौ करोड़ रुपए। सैंतालीस सौ करोड़ रुपए की लागत वाली पश्चिम बंगाल के हल्दिया में चार बुनियादी ढांचा परियोजनाओं को राष्ट्र को समर्पित किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। फिर है हमारा, भारत के जिस पूर्व टेनिस खिलाड़ी का हाल ही में इक्यासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया है, तो इनका नाम है अख्तर अली। मंत्रालय के अनुसार कोविड नाइन्टीन टीकाकरण के मामले में भारत अंठावन लाख से ज़्यादा लोगों को टीका लगाकर विश्व में किस स्थान पर पहुंच गया है? तो तीसरे स्थान पर। ठीक है, तो विश्व जो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय है इसने रिपोर्ट जारी की है कि कोविड नाइन्टीन के टीकाकरण के मामले में भारत तीसरे स्थान पर है, अंठावन लाख से ज़्यादा लोगों को टीका लगाकर। ठीक है, विश्व में तीसरा स्थान है।
फिर है हमारा केंद्रीय रेल मंत्री पीयूष गोयल ने किस वर्ष तक भारत को विश्व में पहली प्रदूषण रहित railway बनने की घोषणा की है? तो ये की है 2030 तक, मतलब 2030 तक जो डीजल इंजन डीजल इंजन है वो अलग कर दिए जाएंगे। मंत्रालय ने हाल ही में किसको राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद N C N S C का चेयरमैन नियुक्त किया है? तो इसका नाम, इनका नाम है S N Subrahmanyam. S N Subrahmanyam को राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद एनएससी का चेयरमैन नियुक्त किया गया है। और किसने नियुक्त किया है? तो श्रम एवं रोजगार मंत्रालय ने। एक अहम फैसले में कितने करोड़ रुपए के दूरसंचार उपकरणों के लिए प्रोडक्शन लिंक्ड इक्विपमेंट पीएलआई योजना को मंजूरी दे दी है? तो यह है बारह हज़ार एक सौ पंचानबे करोड़ रुपए। हाल ही में किस राज्य के कालाहांडी जिले में स्थित करलापट वन्यजीव अभ्यारण्य में हेमरेज सेप्टिसीमिया एचएस के कारण छह हाथियों की मौत हो गई? तो ये हुआ है ओडिशा में। नेक्स्ट है हमारा, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संगठन ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा जारी भ्रष्टाचार बोध सूचकांक भ्रष्टाचार बोध सूचकांक में भारत छह पायदान खिसककर 180 देशों में कितने स्थान पर आ गया है? तो छियासीवें स्थान पर, ठीक है। तो छियासीवें स्थान पर आ गया है कौन? भारत भ्रष्टाचार बोध सूचकांक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वह राज्य सरकार जिसने राज्य में कोविड वॉरियर मेमोरियल स्थापित करने का निर्णय लिया है, तो कोविड वॉरियर मेमोरियल स्थापित करने का निर्णय लिया है उड़ीसा गवर्नमेंट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाटा ने किस कंपनी में अड़सठ प्रतिशत हिस्सेदारी खरीदने का समझौता किया है? तो ये किया गया है बिग बास्केट में। बिग बास्केट बिग बास्केट की अड़सठ प्रतिशत हिस्सेदारी खरीदने का समझौता किया है टाटा कंपनी ने। फिर है हमारा, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत एवं जिस देश के बीच व्यापक आर्थिक सहयोग और साझेदारी समझौते सी ई सी पी ए किए जाने को मंजूरी प्रदान कर दी, तो ये की है मॉरीशस के साथ। भारत और मॉरीशस ने व्यापक आर्थिक सहयोग और साझेदारी समझौते पर मंजूरी प्रदान कर दी है। फिर है, हाल ही में दक्षिण अफ्रीका के किस खिलाड़ी ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो फाफ डुप्लेसिस ने। फाफ डुप्लेसिस ने अब टेस्ट क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। ये पूछा जाएगा कि जो फाफ डुप्लेसिस हैं इनका संबंध किस खेल से है? तो ये क्रिकेटर हैं और साउथ अफ्रीका से हैं, ठीक है।
किसे अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है? तो अजय माथुर को। अजय माथुर को अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आईएसए का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है। नाम है अजय माथुर। नेक्स्ट है हमारा अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने किस ग्रह पर जीवन की खोज के लिए परसिवरेंस रोवर की सफलतापूर्वक लैंडिंग कराई है? तो ये कराई है मंगल ग्रह पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत सरकार ने एनआईसी द्वारा निर्मित किस विदेशी मैसेजिंग ऐप को लॉन्च किया है? तो संदेश ऐप को, संदेश ऐप लॉन्च किया गया है भारत सरकार द्वारा। जो क्रिकेटर आईपीएल नीलामी के इतिहास में सबसे ज़्यादा राशि 16.25 करोड़ रुपए में बिकने वाला पहला प्लेयर बन गया है तो वो है क्रिस मॉरिस। क्रिस मॉरिस सबसे ज़्यादा राशि 16.25 करोड़ रुपए में बिकने वाला प्लेयर बन गया है। 2020 tree city of the world की मान्यता दी गई तो हैदराबाद को दी गई है tree city of the world 2020 के लिए। नेक्स्ट है, किसने रू, रूसी जोड़ीदार कैमिला रखीमोवा के साथ मिलकर Phillip Island trophy tennis tournament में महिला युगल का खिताब जीता है? तो इनका नाम है अंकिता रैना। अंकिता रैना ने रूसी जोड़ीदार कैमिला रखीमोवा के साथ मिलकर Phillip I Island trophy tennis tournament में महिला युगल का खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने गरीबों और निराश्रितों के लिए रियायती पका हुआ भोजन उपलब्ध कराने हेतु माँ कैंटीन का शुभारंभ किया है? तो ये किया है पश्चिम बंगाल की राज्य सरकार ने गरीबों और निराश्रितों के लिए पका हुआ भोजन उपलब्ध कराने हेतु माँ कैंटीन का शुभारंभ किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में महाबाहु ब्रह्मपुत्र योजना का शुभारंभ किया? तो ये किया गया है असम में। असम में किया गया है महाबाहु ब्रह्मपुत्र योजना का शुभारंभ। नेक्स्ट है, किस राज्य के मुख्यमंत्री को Skoch chief minister of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री को। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री को Skoch chief minister of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है हमारा टोक्यो 2020 ओलंपिक संचालन समिति का अध्यक्ष किसे नियुक्त, किसे चुन लिया गया है? तो इनका नाम है सीको हासीमोतो। सीको हासीमोतो को चुना गया है ओलंपिक संचालन समिति का अध्यक्ष। टोक्यो 2020 ओलंपिक संचालन समिति का अध्यक्ष सीको हासीमोतो को चुना गया है। फिर है हमारा credit rating agency S and P global rating ने कहा कि भारत अगले वित्त वर्ष में कितने प्रतिशत वृद्धि के साथ सबसे तेजी से उभरती अर्थव्यवस्थाओं में से एक होगा? तो 10 प्रतिशत। ठीक है, एजेंसी का नाम है credit rating agency S and P.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना संक्रमण को देखते हुए हरिद्वार कुंभ की अवधि को घटाकर कितने दिन का कर दिया गया है? तो तीस दिन का। जो हरिद्वार कुंभ था इसकी जो अवधि है इसको घटाकर तीस दिन किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस केंद्रीय मंत्री ने हाल ही में एक नई ई छावनी पोर्टल, एक ई छावनी पोर्टल की शुरुआत की है? तो राजनाथ सिंह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने ई छावनी पोर्टल की शुरुआत की है। विकास कोष यूएनसीडीएफ का कार्यकारी सचिव किसे नियुक्त किया गया है? तो प्रीति सिन्हा को। प्रीति सिन्हा को यूएनसीडीएफ यानी कि संयुक्त राष्ट्र पूंजी विकास कोष का कार्यकारी सचिव नियुक्त किया गया है। किस राज्य के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने देश के सबसे बड़े हॉकी स्टेडियम स्टेडियम की नींव रखी है? तो ये रखी है ओडिशा में। और जो हॉकी का वर्ल्ड कप है ये भी कहाँ पर होगा? तो ओडिशा में ही होगा, ठीक है। तो इनका नाम याद रखना, मुख्यमंत्री नवीन पटनायक जो कि उड़ीसा के हैं, इन्होंने देश के सबसे बड़े हॉकी स्टेडियम की नींव रखी है। तो इस कहाँ पर? तो ये भुवनेश्वर, उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर पर, ठीक है। फिर है, जिस, किस देश के पूर्व कप्तान फाफ डुप्लेसिस ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो बता चुके हैं दक्षिण अफ्रीका के हैं फाफ डुप्लेसिस। झारखंड के किस पूर्व राज्यपाल का अठासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? तो इनका नाम है एम राम जोइस, एम राम जोइस। इसे पुदुचेरी के उपराज्यपाल पद से हटा दिया गया है? तो किरण बेदी को, किरण बेदी को उपराज्यपाल पद से हटा दिया गया है और अभी यहाँ पर राष्ट्रपति शासन लग गया है, ठीक है। जिसने टेराफुगिया, टेराफुगिया ट्रांजिशन द्वारा तैयार उड़ने वाली हाइब्रिड कार को मंजूरी प्रदान कर दी है? तो यह अमेरिका, अमेरिका ने टेराफुगिया ट्रांजिशन द्वारा तैयार उड़ने वाली हाइब्रिड कार को मंजूरी प्रदान कर दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस केंद्रीय मंत्री ने 15 फरवरी 2021 को वाणिज्यिक जूट बीज वितरण योजना शुरू की है? तो इनका नाम है स्मृति ईरानी। इस स्मृति ईरानी ने वाणिज्यिक जूट बीज वितरण योजना शुरू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय टेलीविज़न एकेडमी के बीसवें पुरस्कारों में किसे शामिल, किसे हॉल ऑफ फेम का पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो इनका नाम है एकता कपूर। एकता कपूर को हॉल ऑफ फेम का पुरस्कार दिया गया है। तो भारतीय टेलीविज़न एकेडमी के बीसवें पुरस्कारों में हॉल ऑफ फेम का पुरस्कार मिला है एकता कपूर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस कंपनी ने मार्क लिस्टोसेला को अपना नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी और प्रबंध निदेशक यानी कि सीईओ एमडी नियुक्त किया है? तो Tata Motors Limited. Mark Llistosella को, नाम याद रखिएगा, मार्क लिस्टोसेला को टाटा मोटर्स लिमिटेड का एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है।
ही में सरकारी स्वामित्व वाली सामान्य बीमा कंपनियों में कितने हजार करोड़ रुपए की पूंजी निवेश करने का फैसला किया है? तो यह है तीन हजार करोड़ रुपए। तीन हजार करोड़ रुपए वित्त मंत्रालय ने सरकारी स्वामित्व वाली बीमा कंपनियों में तीन हजार करोड़ रुपए निवेश करने का फैसला किया है। ठीक है, तो नाम है वित्त मंत्रालय और राशि कितनी है? तीन हजार करोड़। किसके लिए है? तो बी सरकारी स्वामित्व वाली सामान्य बीमा कंपनी। किस राज्य सरकार ने लकड़ी के खिलौने, स्थानीय कलाकृति, हस्तशिल्प को बढ़ावा देने हेतु फ्लिपकार्ट के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किया है महाराष्ट्र की राज्य सरकार ने। संगठन ने ऑक्सफोर्ड एक्स्ट्रा एस्ट्राजेन एस्ट्राजेनेका कोविड 19 वैक्सीन के दो संस्करणों को आपातकालीन इस्तेमाल की मंजूरी दे दी है। तो विश्व स्वास्थ्य संगठन ने, विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू डब्ल्यू एच ओ ने कोविड 19 वैक्सीन के दो संस्करणों को आपातकालीन इस्तेमाल की मंजूरी दे दी है। नेक्स्ट है, किस भारतीय स्पिनर ने इंग्लैंड के खिलाफ अपने टेस्ट डेब्यू टेस्ट मैच में पाँच विकेट हॉल लिया और वह ऐसा करने वाले भारत के दूसरे बाएं हाथ के स्पिनर बन गए हैं? तो ये हैं अक्षय पटेल। अक्षर पटेल हैं जो कि बाएं हाथ के स्पिनर हैं, गेंदबाज हैं, भारतीय स्पिनर हैं और इंग्लैंड के खिलाफ अपने टेस्ट डेब्यू टेस्ट मैच में पाँच विकेट ले, ले लेने वाले भारत के दूसरे बाएं हाथ के स्पिनर बन गए हैं। नाम है अक्षर पटेल। नेक्स्ट है हमारा, भारतीय क्रिकेट टीम के किस पूर्व विकेट कीपर बल्लेबाज ने सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया है? तो इनका नाम है नमन ओझा। पंजाब की फ्रेंचाइजी ने हाल ही में टीम का नाम बदलकर क्या कर दिया है? तो पंजाब किंग्स। अब इसका किंग्स इलेवन पंजाब ना होकर नाम क्या हो जाएगा? पंजाब किंग्स। टेनिस खिलाड़ी रोजर फेडरर तीन सौ बासठ के बाद ग्रैंड स्लैम में 300 जीत दर्ज करने वाला दुनिया का दूसरा खिलाड़ी बन गया है, तो उसका नाम है नोवाक जोकोविच। रोजर फेडरर तीन सौ बासठ के बाद ग्रैंड स्लैम में 300 जीत दर्ज करने वाला दुनिया का दूसरा खिलाड़ी है नोवाक जोकोविच। पहले कौन है? तो रोजर फेडरर हैं तीन सौ बासठ के साथ, और ये 300 पार कर चुके हैं कौन? नोवाक जोकोविच। फिर है हमारा अमेरिकी राष्ट्रपति जो बिडेन जो बाइडेन ने भारतीय मूल की किस महिला को श्रम और श्रमिकों के लिए घरेलू सहायक परिषद में विशेष सहायक नामित किया है? तो इनका नाम है प्रोनीता गुप्ता। प्रोनीता गुप्ता को घरेलू सहायक परिषद में विशेष सहायक नामित किया है। नाम है प्रोनीता गुप्ता।
मंत्री नरेंद्र मोदी ने 16 फरवरी 2021 को किस राज्य के बहराइच में महाराजा सुहेल देव के स्मा-, स्मारक का शिलान्यास किया? तो ये किया है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश राज्य के बहराइच में महाराजा सुहेल देव के स्मारक का शिलान्यास किया गया है। सरकार के आपातकालीन मानवीय सहायता के तौर पर किस देश को 2000 मीट्रिक टन चावल उपलब्ध करवाए हैं? तो ये करवाए हैं सीरिया ने। भारत सरकार ने आपातकालीन मानवीय सहायता के तौर पर किस देश को, तो सीरिया को 2000 मीट्रिक टन चावल उपलब्ध करवाए हैं। दिवस, राष्ट्रीय महिला दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो 13 फरवरी को। जो राष्ट्रीय महिला विज्ञान दिवस, जो महिला विज्ञान दिवस था, अंतर्राष्ट्रीय महिला विज्ञान दिवस, वो था 11 फरवरी। और जो राष्ट्रीय महिला दिवस है यह है 13 फरवरी। और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है 8 मार्च को। ठीक है, इतना याद रखना। सरकार ने पारिवारिक पेंशन में दूरगामी सुधार के तहत ऊपरी सीमा को पैंतालीस हजार से बढ़ाकर कि, कि, कितनी कर दी है? तो सवा लाख, यानी कि एक दशमलव दो पाँच, एक लाख पच्चीस हजार प्रतिमाह कर दी है। पारिवारिक पेंशन में दूरगामी सुधार के तहत ऊपरी सीमा को पैंतालीस हजार से एक लाख पच्चीस हजार प्रतिमाह कर दिया है। नेक्स्ट है हमारा इटली के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो मारियो मारियो द्रागी को। मारियो द्रागी इटली के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किए गए हैं। किस दिन मनाया जाता है? तो 13 फरवरी को मनाया जाता है। विश्व रेडियो दिवस, वर्ल्ड रेडियो डे 13 फरवरी को मनाया जाता है। और राष्ट्रीय जो राष्ट्रीय महिला दिवस था ये भी 13 फरवरी को। हमारा किस देश की टीम टी ट्वेंटी क्रिकेट में 100 अंतर्राष्ट्रीय मैच जीतने वाली पहली टीम बन गई है? तो ये बन गई है पाकिस्तान। पाकिस्तान की जो क्रिकेट टीम है वो टी ट्वेंटी में 100 अंतर्राष्ट्रीय मैच जीतने वाली पहली टीम बन गई है। नेक्स्ट है हमारा वह देश जिसकी धाविका बीट्रिस, बीट्रिस चेपकोच ने 5 किलोमीटर रोड रेस को 14 मिनट 43 सेकेंड में पूरा करके विश्व रिकॉर्ड बनाया है, तो, तो ये है केन्या। केन्या की धाविका है बीट्रिस चेपकोच। ठीक है, सरकार ने हाल ही में किसे bureau of consumer financial protection CFPB का निदेशक बनाकर सीनेट भेज दिया है? तो ये किया है रोहित चोपड़ा। रोहित चोपड़ा को अमेरिकी सलाहकार ने हाल ही में रोहित चोपड़ा को bureau of consumer financial protection का निदेशक बनाकर सीनेट भेज दिया है। अशोक गहलोत ने बजट में वकीलों को बड़ा तोहफा देते हुए bar council of Rajasthan BRC को कितने करोड़ रुपए देने का ऐलान किया है? तो इन्होंने 10 करोड़ रुपए देने का ऐलान किया है। ठीक है, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत है कहाँ के? राजस्थान के। तो इन्होंने बार काउंसिल ऑफ राजस्थान को, बीआरसी ऑफ राजस्थान को 10 करोड़ रुपए देने का ऐलान किया है।
ठीक है, तो इस तरह से हमारे फरवरी के आखिरी सप्ताह का current affairs और बचा है, तो इसको हम देख लेते हैं। नेक्स्ट हमारा तीन संस्थानों के वैज्ञानिकों के एक समूह ने किस राज्य में अल्पाइन पौधे की एक नई प्रजाति की खोज की है? तो ये की है अरुणाचल प्रदेश ने। अरुणाचल प्रदेश के वैज्ञानिकों के एक समूह ने, तीन संस्थानों के वैज्ञानिकों के एक समूह में, तीन संस्थानों के वैज्ञानिकों के एक समूह ने अरुणाचल प्रदेश में अल्पाइन पौधे की एक नई प्रजाति की खोज की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण ट्राई के जिस पूर्व अध्यक्ष का निधन हो गया है, इनका नाम है राहुल खुल्लर। राहुल खुल्लर। फिर है हमारा रेटिंग एजेंसी मूडीज ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए भारतीय अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर अपने पिछले अनुमान 10.8% से बढ़ाकर कितने प्रतिशत तक कर दी है? तो रेटिंग एजेंसी मूडीज ने 2021-22 के लिए भारतीय अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर 13.7% रहने का अनुमान लगाया है। फिर है हमारा सरकार ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के लिए नई गाइडलाइंस जारी कर कहा कि इन्हें लागू करने के लिए सोशल मीडिया कंपनियों को कितने महीने का समय दिया जाएगा? तो ये दिया जाएगा तीन महीने का। सो, सरकार ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिए नई गाइडलाइन जारी करने के लिए कहा है, तो तीन महीने के अंदर सोशल मीडिया कंपनियों को तीन महीने के अंदर अपनी नई गाइडलाइंस तैयार करनी होंगी और इनको लागू करना होगा। ठीक है, तो सो, सरकार ने, भारत सरकार ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिए नई गाइडलाइन जारी की है कि तीन महीने के अंदर जो गाइडलाइन जारी की गई हैं सरकार के द्वारा, उनको सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म यानी कि कंपनियों को लागू करना होगा। फिर है हमारा दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट ग्राउंड मोटेरा का नाम किसके नाम पर करने की घोषणा की गई है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, चर्चा का विषय रहा है, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्टेडियम नाम होगा विश्व के सबसे बड़े क्रिकेट ग्राउंड मोटेरा स्टेडियम का। ने हाल ही में किस अभिनेत्री को अपना ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो इनका नाम है दीपिका पादुकोण। डेनिम ब्रांड ने डेनिम गर्ल्स के लिए जो क्लॉथ बनाती हैं, तो दीपिका पादुकोण को अपना ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। किस राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू करने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? तो यह है पांडिचेरी, जो मैं आपको पहले भी बता चुका था कि किरण बेदी उपराज्यपाल थी, उनको वहाँ से हटा दिया गया है और वहाँ राष्ट्रपति शासन लगा दिया गया है। नेक्स्ट है हमारा, पुलिस ने, पुलिस में महिला कमांडो स्क्वाड को शामिल करने वाला देश का चौथा राज्य कौन सा बना है? तो वो बना है उत्तराखंड। कमांडो स्क्वाड में शामिल किया है किसको? महिला को। ठीक है, महिलाओं को पुलिस में महिला कमांडो स्क्वाड को शामिल करने वाला देश का चौथा राज्य है उत्तराखंड।
फिर है हमारा पूर्व भारतीय कप्तान कपिल देव के बाद किस तेज बॉलर ने भारत के लिए 100 टेस्ट खेलने की उपलब्धि हासिल की है? तो इनका नाम है ईशांत शर्मा और ये तीसरे तेज गेंदबाज हैं जिन्होंने 300 विकेट लिए हैं, ठीक है। और अगर भारतीय की बात करेंगे तो छठवें भारतीय हैं, ठीक है। भारत समेत दुनिया के पेशेवर लोगों के लिए ग्रीन कार्ड पर लगी रोक को हटा दिया, तो वो है अमेरिका। अमेरिका ने भारत समेत दुनिया के पेशेवर लोगों के लिए ग्रीन कार्ड पर लगी रोक को हटा दिया है। ने सरकारी कर्मचारियों की रिटायरमेंट आयु को बढ़ाकर कितने साल करने की घोषणा की है? तो वो है साठ साल। तमिलनाडु सरकार ने सरकारी कर्मचारियों की रिटायरमेंट की आयु बढ़ा दी है और ये कर दी है साठ साल। नेक्स्ट है हमारा, जिस राज्य को प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना को बेहतर ढंग से लागू करने के लिए राष्ट्रीय स्तर पर प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है, तो इसका नाम है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की उत्तर प्रदेश राज्य को प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना को बेहतर ढंग से लागू करने के लिए राष्ट्रीय स्तर पर प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। फिर है हमारा, जल शक्ति मंत्रालय के पेयजल और स्वच्छता विभाग ने स्वच्छ मशहूर स्थलों के चौथे चरण के अंतर्गत देश के कितने महत्वपूर्ण स्थानों को चुना है? तो इन्होंने चुना है बारह स्थानों को, ठीक है। चौथे चरण के लिए बारह स्थानों को चुना है। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश सरकार ने संविदा अधिकारियों व कर्मचारियों की सेवानिवृत्ति की आयु सीमा कितने साल की कटौती की है? तो तीन साल की। जो संविदा अधिकारी होते हैं उनकी सेवानिवृत्ति में तीन साल की कटौती की गई है मध्य प्रदेश सरकार द्वारा। फिर है हमारा, हाल ही में जिस राज्य किस राज्य सरकार ने राज्य में हुक्का बार पर रोक लगाने का फैसला लिया है? तो ऐसा करने वाली सरकार है झारखंड सरकार, हुक्का बार पर रोक लग गई है। राष्ट्रपति जो बिडेन ने किसे अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार रोधी चैंपियनशिप चैंपियंस पुरस्कार के लिए चुना है? तो वो है अंजलि भारद्वाज को। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बिडेन ने अंजलि भारद्वाज को अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार रोधी चैंपियंस पुरस्कार के लिए चुना है। अनुसूचित जाति आयोग एनसीएससी, तो national commission of schedule caste के अध्यक्ष का पद किसने संभाल लिया है? तो विजय सांपला ने। विजय सांपला ने विजय सांपला ने संभाल लिया है एनसीएससी यानी कि राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का अध्यक्ष का पद। फिर है हमारा, हाल ही में किस देश ने गिद्ध के लिए विषैली दवाओं पर प्रतिबंध लगाया है? तो बांग्लादेश ने। गिद्ध के लिए जो विषैली दवाओं पर प्रतिबंध लगाने वाला देश है वो है बांग्लादेश। सरकार ने हाल ही में पारंपरिक आंगनवाड़ियों को बेहतर सुविधाओं के साथ स्मार्ट अवसंरचना के रूप में विकसित करने के लिए कितने करोड़ रुपए की मंजूरी दी है? तो नौ करोड़ रुपए। केरल सरकार ने हाल ही में पारंपरिक आंगनवाड़ियों को बेहतर सुविधाओं के साथ स्मार्ट अवसंरचना के रूप में विकसित करने के लिए नौ करोड़ रुपए की मंजूरी दी है।
फिर है हमारा केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है चौबीस फरवरी को। फिर जिस भारतीय तेज गेंदबाज सौ टेस्ट मैच खेलने के वाले दूसरे भारतीय पेसर बन गए, तो ईशांत शर्मा रिपीटेड क्वेश्चन है। मंत्री अशोक गहलोत ने बजट में वकीलों को बड़ा तोहफा देते हुए बार काउंसिल ऑफ राजस्थान को, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, दस करोड़ रुपए देने का ऐलान किया है। सुप्रीम कोर्ट ने जिसके फैसले को पलटते हुए प्रतिनिधि सभा को फिर से बहाल कर दिया है, तो प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली। प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली के फैसले को पलटते हुए सुप्रीम कोर्ट ने, नेपाल की सुप्रीम कोर्ट ने प्रतिनिधि सभा को फिर से बहाल कर दिया है। संगठन फियो ने नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो ये किया है ए शक्ति वेल को। निर्यात संगठन फियो ने नए अध्यक्ष के रूप में ए शक्ति वेल को नियुक्त किया है। और राज्य सरकार ने शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार हेतु विश्व बैंक के साथ कितने लाख डॉलर के समझौते पर हस्ताक्षर किए? तो छः करोड़ अस्सी लाख डॉलर। फिर है हमारा मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मध्य प्रदेश के होशंगाबाद शहर का नाम बदलकर क्या रखने की घोषणा की है? तो होशंगाबाद का नाम होगा नर्मदापुरम। पहले होशंगाबाद संभाग का नाम नर्मदापुरम था, अब होशंगाबाद शहर का नाम भी नर्मदापुरम होगा। ये घोषणा की है मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने। नेक्स्ट है हमारा रक्षा अधिग्रहण परिषद ने भारतीय सुरक्षा बलों की जरूरतों को देखते हुए कितने करोड़ रुपए के पूंजीगत अधिग्रहण प्रस्तावों को मंजूरी दे दी है? तो तेरह हजार सात सौ करोड़ रुपए। नेक्स्ट है हमारा भारत और किस देश ने 19 फरवरी 2021 को वीजा सुविधा और चमड़ा प्रौद्योगिकी के संबंध में दो समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका नाम है इथोपिया। इथोपिया और भारत ने वीजा सुविधा और चमड़ा प्रौद्योगिकी के संबंध में दो समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं 19 फरवरी 2021 को। दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 22 फरवरी को। बल्लेबाज ने ऑनलाइन शिक्षा देने वाली कंपनी अनअकैडमी में बहुस्तरीय साझेदारी के तहत रणनीतिक निवेश किया है, तो इनका नाम है सचिन तेंदुलकर, जो कि पूर्व भारतीय क्रिकेटर हैं सचिन तेंदुलकर। इन्होंने अनअकैडमी में बहुस्तरीय साझेदारी के तहत रणनीतिक निवेश किया है। उत्तर प्रदेश सरकार ने वित्त वर्ष 2021-22 को के बजट में मदरसों के आधुनिकीकरण योजना के लिए कितने करोड़ रुपए का आवंटन किया है? तो चार सौ उन्यासी, चार सौ उन्यासी करोड़ रुपए, फोर हंड्रेड सेवेंटी नाइन करोड़ का। टीपीसी पर जिस राज्य सरकार द्वारा पर्यावरण को नुकसान पहुंचाने हेतु लगाए गए संतावन दशमलव नौ छः लाख रुपए, संतावन, संतावन दशमलव नौ छः लाख रुपए के जुर्माने की समीक्षा याचिका खारिज कर दी है, तो ये की है उत्तराखंड सरकार ने। शासित प्रदेश में अपना बहुमत साबित न करने के कारण कांग्रेस समर्थित सरकार गिर गई है, तो पांडिचेरी में।
फिर है हमारा, हाल ही में किस देश ने महिलाओं के लिए सशस्त्र बल में प्रवेश की अनुमति दी है? सऊदी अरब ने। सऊदी अरब में महिलाओं के लिए सशस्त्र बल में प्रवेश की अनुमति दे दी है। फिर है हमारा, किसे पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी पीडीपी के अध्यक्ष पद के लिए लगातार पांचवीं बार नियुक्त किया गया है? तो महबूबा मुफ्ती को, महबूबा मुफ्ती को पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी पीडीपी के अध्यक्ष पद के लिए लगातार पांचवीं बार नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है हमारा, हाल ही में डीआरडीओ ने देश में निर्मित सतह से हवा में मार करने वाली, सतह से हवा में मार करने वाली किस मिसाइल को दो बार सफल परीक्षण किया है? तो उसका नाम है B L S R S A M, S R S A M मतलब V L V L S R S A M. ये सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है जिसका दो बार सफल सफल परीक्षण किया है किसने? डीआरडीओ में। फिर है हमारा, भारत ने हाल ही में मालदीव के साथ कितने करोड़ रुपए, करोड़ डॉलर, कितने करोड़ डॉलर डॉलर है सॉरी, भारत ने हाल ही में मालदीव के साथ कितने करोड़ डॉलर के रक्षा ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो पाँच करोड़ डॉलर। जिसने ऑस्ट्रे, ऑस्ट्रेल ऑस्ट्रेल ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस के महिला सिंगल का खिताब, महिला सिंगल्स का खिताब जीत लिया है तो नाओमी ओसाका, सबको मालूम होगा, जो टेनिस खिलाड़ी हैं नाओमी ओसाका, उन्होंने ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस के महिला सिंगल का खिताब जीत लिया है। फिर है हमारा, किस देश के तेज गेंदबाज धम्मिका प्रसाद ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर से क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर दी है? तो धम्मिका प्रसाद ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के से संन्यास लेने की घोषणा की थी। धम, धम्मिका प्रसाद किस देश के हैं ये बताना, तो ये श्रीलंका के हैं और तेज गेंदबाज हैं, ठीक है, धम्मिका प्रसाद श्रीलंका। फिर है हमारा विश्व पेंगोलिन दिवस, वर्ल्ड पेंगोलिन डे किस दिन मनाया जाता है? तो फरवरी के तीसरे शनिवार को, फरवरी माह के तीसरे शनिवार को मनाया जाता है विश्व पेंगोलिन डे। फिर है हमारा उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए विधानसभा में कितने करोड़ रुपए का बजट पेश किया? तो, तो ये किया था इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार पाँच लाख पचास हजार दो सौ सत्तर करोड़ रुपए का, ठीक है। आदित्यनाथ सरकार ने यानी कि उत्तर प्रदेश सरकार ने 2021-22 के लिए विधानसभा में पाँच करोड़ पाँच लाख पचास हजार दो सौ सत्तर करोड़ रुपए का बजट पेश किया था। मुख्यमंत्री व वित्त मंत्री तारकिशोर प्रसाद ने बिहार में विधानसभा में कितने हजार करोड़ रुपए का बजट पेश किया? तो दो लाख अठारह हजार करोड़ रुपए का। ये पूछा नहीं जाता है, बस यहाँ हो गया, दिया है तो पढ़ दे रहे हैं। फिर हमारा विश्व सामाजिक न्याय दिवस जिस दिन मनाया जाता है तो 20 फरवरी को, 20 फरवरी को मनाया जाता है विश्व सामाजिक न्याय दिवस।
नेक्स्ट हमारा, भारत ने मालदीव की सामुद्रिक सुरक्षा के लिए कितने करोड़ रुपए का समझौता किया है? तो तीन सौ तिरसठ करोड़ रुपए का। टेनिस खिलाड़ी ने हाल ही में ऑस्ट्रेलियन ओपन का एक और खिताब अपने नाम कर लिया है, तो ये है नोवाक जोकोविच। नोवाक जोकोविच ने, नोवाक जोकोविच जो टेनिस के खिलाड़ी हैं, इन्होंने ऑस्ट्रेलियन ओपन का एक और खिताब अपने नाम कर लिया है। बस किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है इक्कीस फरवरी को। मातृभाषा, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस इक्कीस फरवरी। फिर है, चीन ने बाल अपराधों से निपटने के लिए कुछ गंभीर अपराधों में अपराधियों की उम्र चौदह से घटाकर कितने वर्ष कर दिया है? तो ये कर दिया है बारह वर्ष। के current affairs ख़त्म होते हैं और इसमें हमने डिटेल में ज़्यादा कुछ नहीं बताया है क्योंकि वीडियो इससे लंबा हो जाता है। अगर आपको किसी भी current affairs जो कि मैंने इसमें शामिल किए हैं, इसमें किसी की भी डिटेल चाहिए है तो आप कमेंट करके बाकायदा बोल सकते हैं या फिर हमारा टेलीग्राम चैनल है वहाँ पर ज्वाइन होकर पूछ सकते हैं, आपको बाकायदा उसकी डिटेल सेंड कर दी जाएगी। ठीक है, तो बने रहिए हमारे साथ। jai hind, जय भारत।